नमस्कार आप देखे रहे हैं भारत टाइम्स न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कंचन धर्मनगरी आयुद्या की 14 अकोसी परिक्रमा मंगलवार देरात से शुरू हो गई परिक्रमा का मुरत मंगलवार रात 12 बच कर 38 मिनट सिथाल लेकिन मुरत से पहले ही रात साड़ दस बजे से ही आस्ता के पथपर लाखो पर पग निकल पड़े परिक्रमा पथपर गुजे जैश्री राम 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 और सितराम के स्वर ध्वनित हो रहे थे परिक्रमा को देखते हुए राम नगरी में यह आतायात डायवर्जन लागू कर दिया गया है आयध्या में सभी प्रकार के वहानों का प्रवेश्पती बंदेता है चौधा कोसी परिक्रमा में जैसे जैसे रात चरती गई आस्ता के पथपर शिधालू की भीर भी बरती रही सुबा होते होते आयध्या फैजाबाद मानव शंकला में बंद सी गई असा लगा जैसे कि दोनों नगरों को भक्तों की माला पहना दी गई है शिधालू ने परिक्रमा पथ पर अपनी अपनी सुवधा के अनुसार पहले से निश्वित किये गए स्थान से परिक्रमा के लिए कदम बढ़ाया दरसलिया एध्या दर्शन नगर भीकापुर देवकाली जनौरा नाका हनुमान गड़ी मोदहा सिविल लाइन से इस्तित हनुमान मंदर शहादत गंज अफीम कोठी आदिस पानुस शिधालों ने पूरे भक्ती की रो में परिक्रमा करनी शुरू कर दी वहीं नया घाड पर बड़ी संख्यम शधालों ने राथ में ही पावन सरीला सरयू में डुपकी लगाई और परिक्रमा मूरत के अंतजार करने लगे शधालों के सेवा के लिए जगा जगा सेवा शिवर में लगे हुए थे जलपान से लेका चिकस्ता के पूरे इंतजाम परिक्र परिक्रमा को लेकर राम नगरी सुबह से भक्तों से गुलजार हो थे अयुद्ध्या में उम्मणे भक्तों ने पावन सरीला सरयू में डुपकी लगाई इसके बाद विबिन मंदरों में दर्शन पूजन किया बता दें की 14 कोसी परिक्रमा में प्रिशासन द्वारा सुरक् अधिर चल ना है तो उसी स्रद्वाव से घर से तो कोई साथ म्लानी तुछ प्रिक्रमा करने के लिए फिर हैं क्या भावना है सिर्द्वाव क्या है तुछ नहीं है एक पामन से आवायाई थी कि जाना जाना है कि आगे अब आगे देख आपको लोगों ने बताया परिकर्मा करने से क्या मिलेगा आए तरह इसमामले किसी के साथ तो बैठने थे तो बस पहली वार मन में वो गया था कि क्या नम है अपको विश्वजीत पाठक और क्या इसके बीचे भीचे फ़र ना है और क्या इसके पीछे कोई क्या कहा जाता है कि परिक्रमा क्यों करना चाहिए हम तो यहीं सुनते हैं कि परिक्रमा करने से कुन होता है परिक्रमा करने से यहीं लाभ है देह दसा सुरच्षित रहेगी आपना हाथ पर बना रहेगा यहीं सब लाभ है प्रक्रमा करने से वह करमा तो हमको हो बया आठ साल करते हुए क्या ना में आपका सिसीरा पाठाक कर रात्री में बारे वज़े से चौदे कुछी प्यक्रमा शुरू होने वाले थे हुद्धा में लेकिन इतना हुसा सद्धालों में था भक्तों में था कि उन्होंने उससे पहले ही शुरू कर दिया और मैं सबस्ताओं की लाखों लोगो की भीड़ है और एक अजीब सा हुसा है इस बार कॉरोना में क्योंकि दो वर्ष तुड़ा प्रित्वंदित रही थी कम लोग उसमें की वज़े सायत हमलों की यह थी कि कम से कम उसमर है लेकिन इस बार सब रिकार्ड तूट गए है और निशित उससी मुखमतियों की याद करें इसके लिए निशित की आतातकारियों को हम लोगों ने भी निशित रूप से लगा था तर तीन चार दिन सांसर जी भी थे हम भी थे हम सब लोगों ने वह उस्ताओं को बहतर कराने का प्रियास किया और मुझे प्रसंता है कि आज आए ध्यामें यह एत्यासिक मैं कह सक अराम बहुत हर सुल्लास के साथ आउध्या में 14 कोशी प्रारम प्रकर्मा अच्छे नौमे के परफ़र मनाया जाता है और प्रकर्मा करने से 84 लाक योनिय से भटकने से मुक्ति मिलती है इसलिए एध्या में लाकों की संख्या में स्रधालू पहुच करके तन मन धन से और बहुत ही आस्था से प्रकर्मा पूर कर रहे हैं और आज की दिन प्रकर्मा करने से यग तप जब करने से उनको मोच की प्राप्ति होती है आज़्या में स्रधालू पहुचे विये हैं जगे जगे पे जल प्याउं जगे जगे पे प्रसाथ बितरं तीर्थ पुरोही समाज सादू संत आज़े के नगरवाशियों ने विवस्था कर रखी है और जगे जगे सभी स्रधालू का हार्दि का स्वागत व्यवनंदन हो रहा है इसी के दूसरे दिन कि अधिया में अनादी परंपरा से चौदा कोशी परिक्रमा का कार्क्रम चला है बीच में दो वर्ष करोना काल में लोगों का आना संभू नहीं हो पाया भगवान की किर्पा हुई है पूरा देश कुछ रोग से मुक्त हुआ और इस बार लोगों की जन्मावना इतनी ज़्यादा वनी की दो वर्ष से नहीं जा पा रहे है तो लाखों की संख्या में इस तमय स्री आयोध्या धाम में परिक्रमा करने वाले श्रदालू शनातन धर्मा उलम भी यहां उपस्तित है और यह पूरी आयोध्या की चौदा श्री का जो नियम है उसे नियम को पूरा कर रहे हैं सारे लोग भगवत नाम जाब करके भगवान राम लला का दर्शन करके हरुमाण जी महलाज का दर्शन करके और कृत्षिक्ट्यत्य हो परिक्रमाई का नियम यानि काईचे पापानी जनमान त्रक्रतnte अनुद्धाद का पड़ Direct नगा के अनेक चनमों के पापों से ब्यक्ति मुक्त हो जाता है इसलिए है अयुद्धिया द्हामम में जिव्य भव्य परिक्रमा का चल ना है अज ये परिक्रमा समापत होगी शाम को और पुना पंचकोषी परिक्रमा अयोध्या की प्रार्म हो जाएगी उस परिक्रमा में लाखोय आत्री शनातन धर्मा अलम भीा इसे परिक्रमा का लाउप्राप्त करेंगी पूरे जो यात्रा है इसको चौदा कोशी परिक्रमा है इसको पाज जोन और नो सेक्टर में भाजित किया गया है हर सेक्टर में अपर पुलिस अधिक्षा किस्तर के अधिकारी लगाए है ट्राफिक विवस्था को सुचारू बनाये रखने के लिए डाईवर्जन पॉइंट बनाये गए है जगह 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 वैरियल लगाकर ट्राफिक को डाईवर्ट किया जा रहा है इसके अलावा जो महत्मून रेलवे क्रॉसिंग उन्पर परियात प्लिज पर लगाया गया है उन्पर इंटिजाम हैं आज ड्रोन से भी निगरानी की गई थी तो इस तरह से अभी यात्रा प्रारम है और ये संपसल संपन्ध रहे केुशे